hello dosto, mera name h Raushan alam और आप देख रहे हैं Raushan technical. तो कुछ परदेसी भाइयों का सवाल था कि international umrah chalu हो चुका है 9 Aug से, लेकिन इंटरनेशनल फ़्लाइट चालू नहीं हुआ है, तो हम saudi arabia में कैसे आ सकते हैं umrah करने के लिए। और कुछ भाई लोगों का ये भी सवाल था कि अगर हम umrah करने के लिए आते हैं तो बाया होके आ सकते हैं कि नहीं, कतर दुबई होके saudi arabia में आ सकते हैं कि नहीं umrah करने के लिए। तो ये भी बताऊंगा मैं कि आप आ सकते हैं या नहीं आ सकते हैं। और दूसरा बात, जो लोग भी स्पोर्ट का फ़ैन हैं, जो लोग भी मैच देखना पसंद करते हैं, स्टेडियम में जाके टिकट लेकर मैच देखना पसंद करते हैं लाइव, उनके लिए गुड न्यूज़ है। तो ये दोनों न्यूज़ को मैं इस video में कवर करने वाला हूं। तो चलिए video को शुरू करते हैं बिना टाइम गंवाए। अगर video पसंद आए तो video को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर आपको saudi ka new update, new information मिलता है और आगे भी मिलता रहेगा। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि international umrah 9 Aug से चालू हो चुका है उसके बारे में। तो ये तो सच बात है कि international umrah 9 Aug से चालू हो चुका है, लेकिन इंटरनेशनल फ़्लाइट चालू नहीं हुआ है, तो आप कैसे आ सकते हैं saudi arabia में umrah करने के लिए? सबसे बड़ा सवाल ये था लोगों का। तो मैं आपको बता देता हूँ, अगर आप umrah करने के लिए saudi arabia में आते हैं तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपको umrah करने के लिए डायरेक्ट फ़्लाइट saudi arabia के लिए मिल जाएगा। चाहे आप इंडिया से आ रहे हैं या पाकिस्तान से आ रहे हैं या बांग्लादेश से आ रहे हैं, कहीं से भी आ रहे हैं तो umrah करने के लिए आ रहे हैं तो आपको डायरेक्ट फ़्लाइट saudi arabia को मिल जाएगा। और एक महीना में आपको 2 मिलियन umrah का परमिट इशू किया जाएगा सऊदी गवर्नमेंट के तरफ से। और umrah का परमिट आप अगर लेना चाहते हैं तो आप अपने मोबाइल से ही ले सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं आएगा आपको। मोबाइल से लेने के लिए आपको एक तौकलना ऐप को डाउनलोड करना होगा। तौकलना ऐप से आप umrah permit ले सकते हैं। और दूसरा ऐप है जो उसका नाम है इतमरना, इस ऐप से आप umrah का परमिट इशू कर सकते हैं अपने मोबाइल से। तो ये तो क्लियर हो गया। अब बात करते हैं बाया होके अगर आना चाहते हैं तो आ सकते हैं कि नहीं। बहुत लोगों का ये प्रॉब्लम है कि वो डायरेक्ट नहीं आ सकते, कहीं फंसे हुए हो, वो बाया होके आना चाहते हैं, तो उनके लिए भी बता देता हूँ। अगर आप बाया होके आना चाहते हैं तो दुबई से आ सकते हैं। इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश से दुबई के लिए फ़्लाइट चालू हो गया है 5 अगस्त से। आप दुबई से भी होके आप आ सकते हैं saudi arabia में umrah करने के लिए। और कतर से भी आ सकते हैं, लेकिन कुछ कंडीशन है, वो कंडीशन नेक्स्ट video में बताऊंगा, इस video में आपको नहीं बताऊंगा क्योंकि ये video बहुत लंबा हो जाएगा। जो टॉपिक के लिए आया हूं वही टॉपिक मैं इस video में बताऊंगा।
तो ये भी क्लियर हो गया कि आप बाया होकर भी international umrah करने के लिए आ सकते हैं saudi arabia में, और यहाँ लोकल में अगर आप हैं तो जा ही सकते हैं, उसके लिए तो कोई दिक्कत ही नहीं है। लोकल में आप जब saudi arabia में ही हैं तो कोई दिक्कत ही नहीं है, लेकिन जो लोग saudi arabia से बाहर के हैं उनके लिए बता रहा हूँ, वो लोग बाया होके भी आ सकते हैं और डायरेक्ट फ्लाइट से भी आ सकते हैं। और दूसरा जो अपडेट है वो स्पोर्ट फैंस वालों के लिए है, जो लोग भी खेल देखना पसंद करते हैं, मैच देखना पसंद करते हैं, फुटबॉल देखना पसंद करते हैं, लाइव देखना, जैसे स्टेडियम में जाके टिकट कटा के लोग बहुत सारे हैं जो जाकर देखना पसंद करते हैं, उनके लिए गुड न्यूज़ है, क्योंकि सऊदी गवर्नमेंट ने अलाउ कर दिया है कि आप स्टेडियम में जाके लाइव मैच देख सकते हैं टिकट कटा के, कोई दिक्कत नहीं हो। लेकिन उसका कुछ कंडीशन है। कंडीशन क्या है मैं ये भी बता देता हूँ आपको। तो पहला कंडीशन ये है कि आपका एज 12 साल से ऊपर का होना चाहिए। अगर आप 12 साल के ऊपर के हैं तो आप स्टेडियम में जाके लाइव मैच देख सकते हैं। और दूसरा जो कंडीशन है, आपका फुल डोज कंप्लीट होना चाहिए, मतलब फर्स्ट डोज और सेकेंड डोज दोनों कंप्लीट होगा और आपके तौकलना में इम्यून स्टेटस शो करेगा, तब जाके आप स्टेडियम में एंट्री कर सकते हैं। और साथ साथ में ये भी ध्यान रखना पड़ेगा आपको कि मास्क और सोशल डिस्टेंसिंग का भी ध्यान देना ज़रूरी है, तभी आप एंट्री करेंगे। नहीं तो अगर आप मास्क बिना जाते हैं, बिना मास्क के जाते हैं या फिर वैक्सीन नहीं लिए रहते हैं तो आपको एंट्री नहीं दिया जाएगा स्टेडियम में मैच देखने के लिए। और सिर्फ 60% लोगों को एंट्री दिया जाएगा, लेकिन गवर्नमेंट के हाथ में है कि वो लोग किस किस को एंट्री देते हैं और किस किस को एंट्री नहीं देते हैं। तो आज के video में बस इतना ही था। फिर मिलते हैं नेक्स्ट video में एक नया अपडेट के साथ। अगर ये video आपको पसंद आया होगा तो video को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अभी के लिए खुदा हाफिज़।